Hello friends, welcome to my YouTube channel, exercise 2.3 से question number 5 करेंगे Study the pattern, एक pattern दे रखा है आपको 1, 2, 3, 4, 5 ये pattern की 4 terms दे रखे हैं, तलब की नीचे 4 line तक का pattern आपको दे रखा है Write the next 2 steps, तो इसी pattern के according, इसी pattern को follow करते हुए आपको नीचे के 2 steps और लिखने हैं चलिए पहले pattern को इसे ढंक से observe करते हैं कि इसके अंदर क्या हो रहा है एक line में मैं ध्यान देता हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे 1, 2, 3, 4 यह मुझे 4 number दिखाई दे रहे हैं पहला number 1 है, multiply 8 plus 1 is equal to 9 अब मैं इसी की comparison दूसरे से करता हूँ दूसरे line में क्या लिखा हूँ है देखे, पहले number में यहाँ 1 था यहाँ पे 1 के साथ में 2 भी आ गया multiply 8 plus 2 दूसरा यहाँ पे change नहीं हुआ यहाँ भी 8 है, यहाँ भी 8 है तीसरे में देखता हूँ, वो भी 8 है तो यह दूसरे line तो मेरे को समझ में आगे कि हर जगह पे multiply 8 ही करना है पहली line में मुझे क्या समझ में आया कि यहाँ पे 1 है यहाँ पे 1 के साथ 2 भी लिख दिया यहाँ पे 1, 2, 3, 4 भी लिख दिया यहाँ 1, 2, 3, 4, 5 भी लिख दिया यानि हर बार एक गिंती आगे बढ़ रही है और multiply उसे 8 से ही किया जा रहा है हर बार और तीसरे नमबर पे 1 और यहाँ 2 यहाँ 3 यहाँ 4 और यहाँ पे 5 जैसे यहाँ पे 1 है ना पहला नमबर यह तो 1 दूसरा तो 2 तीसरा तो 3 4 और यह 5 यहाँ तीसरी लाइन के अंदर गिंती order से बढ़ रही है चौती लाइन में जो result की लाइन है वहाँ पे क्या हो रहा है यहाँ पहला answer आया है 9 यहाँ दूसरी लाइन में 9 के बाद 8 आ गया तीसरी लाइन के में 9 के बाद 8 और 8 के बाद 7 आ गया तो यह pattern यहाँ समझ में आ रहा है कि 9 से पीछे का number आता जा रहा है 9 फिर 9 और 8 फिर 9 8 7 तो फिर 9 8 7 6 आ गया फिर 9 8 7 6 5 आ गया तो इस तरह से आपको इस pattern को समझ लेना है अब यहाँ पर 5 तक तो यह कर रखा है यानि 1 2 3 4 5 पाँच steps तक का यह pattern कर रखा है मुझे लिखना है 6 वाला step और 7 वाला step तो देखिए इससे जो next step होगा उसके अंदर यह जो गिंती है 1 2 3 4 5 यह 6 तक लिख दी जाएगी 1 2 3 4 5 6 और multiply हर जगा पे 8 से हो रहा है तो 8 से ही multiply होगा और plus यहाँ पे होगा 6 क्योंकि यहाँ 6 तक पहुंच गे न हम यह जो पीछे का number है जितना यहाँ पे है न वो ही इसके अंदर add हो रहा है यहाँ देखिए 5 यह लास्ट में तो 5 ही add हो रहा है यहाँ 4 है न तो 4 ही add हो रहा है यह 3 है न तो 3 ही add हो रहा है तो यहाँ 6 है तो इसके अंदर 6 add होगा और जो result आएगा result यह होगा कि यहाँ पे 9, 8, 7, 6, 5 तक पहुँच गया यानि यह 5 लिखा हुआ है ना 5 number तो 5 number 9 से पीछे के 5 number आ गई अब हम जब 6 लिख रहे हैं तो 9 से शुरू होके और 6 number तक हमारा answer आएगा यानि यहाँ पे जो लिखा जाएगा यह होगा 9 यहाँ पे लिख देता हूँ मैं यह जगह कम पड़ रही है result में जो आएगा 9, 8, 7, 6, 5 और यह 4 तक आएगा क्योंकि 6 number कर रहे हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो इस तरह से मैंने इस pattern को observe करके इसको समझ लिया कि यहाँ पे क्या-क्या हो रहा है तो यह मैंने निकाल दिया है इसका छटा वाला number मुझे 2 निकाल ले ना तो एक और करना इसके नीचे, वो भी बिलकुल इसी तरह से follow होगा, वहाँ पे 6 तक यहाँ 6 तक है ना, वहाँ 7 तक counting आ जाएगी तो 1, 2, 3 4, 5, 6 और यह 7 multiply हर बार 8 से ही हो रहा है multiply by 8 और plus वो होगा जितने यह number लिखें, 7 लिखा है ना तो 7 ही लिखना है और इसके बाद 9 से गिनती शुरू होगी और 7 step तक चलेगी 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 यहाँ 7 है, यहाँ 7 है, यहाँ 7 नमबर होगी तो 9 के पीछे 8, 8 से पहले 7, 7 से पहले 6, 6 से पहले 5, 5 से पहले 4, 4 से पहले 3 इस तरह से मैंने इस pattern को observe किया और इसकी जो सारे जो lines हैं, यह जो number से इनको observe किया और मैंने पता कर लिया कि हर बार यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, और यहाँ पे क्या चीज़ है तो आपको भी pattern को observe करना आना चाहिए और उससे next आपसे पूछे जा सकते हैं exam के अंदर आगे question कहता है कि can you say how the pattern works कि आप कह सकते हैं कि pattern कैसे काम करता है तो इस तरह से तो आपको question आएगा नी आपको ज़्यादा से ज़्यादा flinda blanks आ जाएंगे कोई pattern दे देंगे उसमें 3-4 तो दे देंगे आगे का एक दो आपसे पूछ लेंगे जैसे यहाँ पर आपसे next to पूछेते तो question खतम इस वीडियो में बस इतना ही next questions के लिए मिलते हैं फिर next वीडियो में तब तक के लिए goodbye